हेलो दोस्तों, स्वागत है Suman Kitchen में आप सभी का। आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटर और प्याज की सब्ज़ी। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएँगे इसे। सबसे पहले टमाटर और प्याज को अच्छा से हमने धोकर इस तरीके के पीसेज में हमने कट कर लिया है। लंबे लंबे पीसेज में हमें कट कर लेना है। आप देख सकते हैं प्याज भी इस तरीके से कट करेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। गैस ऑन करके कढ़ाई रख दिया है मैंने और इसमें चार चम्मच सरसों का तेल डालकर गरम करेंगे। आप कोई सा भी तेल अपने पसंद से ले सकते हैं। इसमें एक चम्मच हमने जीरा डाला है और इसमें 10 से 12 मेथी के दाने हमने डाल दिया है। उसके बाद इसके अंदर हम एक चम्मच सरसों डालेंगे, राई ए जिसे बोलते हैं। उसके बाद से इसमें हम आधी चम्मच कस्तूरी मेथी और चार से पाँच कड़ी लीव्स डालकर अच्छा से भूनेंगे। उसके बाद इसके अंदर हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ जो हमने प्याज लिया है उसे, और इसे लाइट ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने इसमें प्याज ऐड कर दिया है। इसे चलाते हुए हमें दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। तो आप देख सकते हैं लाइट ब्राउन हो चुका है। अब इसके अंदर हम मिर्ची ऐड कर देंगे, उसे भी चलाकर भून लेंगे। तो ये भून चुका है। अब इसमें कुछ मसाले हम ऐड कर देंगे। तो इसमें वन फोर्थ टी स्पून हमने हल्दी पाउडर, आधी चम्मच रेड चिली पाउडर और आधी चम्मच धनिया पाउडर डालकर इसे आधी मिनट के लिए हम भून लेंगे। उसके बाद इसके अंदर हम ऐड कर देंगे जो कटा हुआ हमने टमाटर लिया है उसे। तो मसाले हमने भून लिया है। अब इसके अंदर हम टमाटर ऐड कर देंगे और इसे भी चलाकर हम कवर कर देंगे और बीच-बीच में हमें इसे चेक करते रहना है, टमाटर सब्जी को चलाते रहना है। तो आप देख सकते हैं अच्छा से मिक्स कर दिया है। अब हम कवर करके दो मिनट बाद इसे चेक करते हैं। तो इसी तरीके से बीच-बीच में हमें चलाते हुए इसे पकाना है। तो चलिए फिर आप देख सकते हैं बिल्कुल टमाटर गल चुका है और ये पानी भी देख सकते हैं कि छोड़ दिया है। तो थोड़ा सा हम पानी सूखने तक और इसे पकाएंगे। तो चलिए कवर कर देते हैं फिर से। तो आप देख सकते हैं इसमें का पानी जो है वो बिल्कुल सूख चुका है। तो अब यहाँ पे हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे और टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। तो इसमें हमने नमक और गरम मसाला और धनिया बारीक कटा हुआ धनिया इसमें मैंने ऐड कर दिया है। तो ये सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप इसे पराठे, रोटी या किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं, खा सकते हैं। बहुत टेस्टी बनता है। तो हमें कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी कैसी लगी। यदि अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.